नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने सिलेबस रिलीज़ कर दिया है। सबसे पहली चीज़ आपको ये बोलूँगा कि प्रोसेस, रिक्रूटमेंट प्रोसेस आप देख रहे हैं कितनी जल्दी जल्दी हो रहा है। सिलेबस आ गया है, अब इसके बाद कभी भी एग्जामिनेशन डेट्स अनाउंस हो सकती हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन चालू रखिए। देखिए, किसी को नहीं पता होता है एग्जामिनेशन डेट के बारे में, इसलिए आप ये मत सोच के चलिए कि दो महीने, तीन महीने, चार महीने बाद होगा। आप ये सोच के चलिए मेरे पास कम से कम टाइम है। आप अपना उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई करिए, उसके अकॉर्डिंग तैयारी करिए। कभी भी एग्जामिनेशन डेट अनाउंस हो सकती है और जब अनाउंस होगी तो आपको कुछ ना कुछ ये टाइम देंगे। मार्च, फरवरी, आज क्या डेट है आपका? ट्वेल्थ फरवरी। तो अभी फरवरी में फिफ्टीन सिक्सटीन डेज़ बचे हुए हैं, पंद्रह दिन ये मार्च का पूरा पूरा आपका thirty days, thirty one days, तो आपका फोर्टी फाइव डेज़ बचे हैं अभी। अब इस फोर्टी फाइव डेज़ के बीच में कभी भी एग्जामिनेशन डेट आ सकती है। अब वो कब होगा, क्या होगा, उसके बारे में किसी के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती। आप अपनी तैयारी जितना ज़्यादा कर सकते हैं उतना रखिए, कोई भरोसा नहीं। हो सकता है अप्रैल में हो सकता है मई में हो, हो सकता है मार्च में भी हो जाए। जब मार्च में होगा तब क्या करेंगे आप? तो उससे बेटर है आप अपनी प्रिपरेशन चालू रखिए। सिलेबस जो रिलीज़ किया गया है कुछ भी चेंज नहीं है, एज इट इज़ वही सिलेबस है। कुछ एक दो टॉपिक इधर उधर किए गए हैं, बाकी कुछ चेंज नहीं है। जो परसेंटेज आपका जो वेटेज होता है या मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है वो एग्जैक्ट है, सेम है जैसा लास्ट ईयर था। जैसे इस बार इन्होंने क्या किया है, फिजिक्स के टॉपिक डिफाइन कर दिए। लास्ट टाइम फिजिक्स का कुछ टॉपिक नहीं था, बस लिख दिया था बेसिक्स ऑफ फिजिक्स, और इसके अलावा को, कौन सा टॉपिक पढ़ना है, क्या पढ़ना है, नहीं बोला गया था। लेकिन इस बार इन्होंने टॉपिक्स डिफाइन कर दिए हैं, तो आपको प्रिसाइज पढ़ना है, जो टॉपिक्स दिए गए उतना पढ़ना है। अब जहाँ पर टॉपिक्स नहीं दिए तो ऐसा तो है नहीं कि आपको बस सिर्फ उतना ही पढ़ना है, वहाँ पर पूरा पढ़ना है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं, इसका थोड़ा सा सिलेबस समझ लेते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर वेटेज दिया गया part A fifty percent, sixty question of total sixty marks. तो ये नॉन टेक्निकल है, साठ क्वेश्चन आएंगे साठ नंबर के। English language twenty marks, comprehension based questions आपके आएंगे, स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंसेज आएगा और एरर फाइंडिंग आएगा। अब ये तीन टॉपिक दिए हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ यही तीन टॉपिक आएंगे। इंग्लिश आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। हो सकता है आपसे इडियम्स एंड फ्रेजेस पूछ ले, हो सकता है आपसे एंटोनिम्स एंड सिनोनिम्स पूछ ले, कुछ भी पूछ सकते हैं। कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चंस में से आपसे वहीं से ही एंटोनिम्स बन जाएंगे, सिनोनिम्स बन जाएंगे, वहाँ से पूछ सकते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंसेज में आपका फिल इन द ब्लैंक्स भी आ जाएगा, सेंटेंस को जो है कैसे कंप्लीट करना है वो भी आपका इसी में आ जाएगा। एरर फाइंडिंग, स्पॉटिंग एरर जो होता है हमारा वो भी इसी में आ जाएगा। इसके अलावा एंटोनिम्स, सिनोनिम्स जो आपका वोकैब है, वोकेबुलरी, वो आपको पढ़नी ही पड़ेगी। बाकी जो हमारे सर पढ़ा रहे हैं आप उनको पढ़ते चलिए, उनको फॉलो करते चलिए, वो आपका पूरा का पूरा करा देंगे इंग्लिश। उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आगे आता है हमारा second topic, general intelligence oblique reasoning, second subject हमारा। अब रीजनिंग में देखिए क्या दिया है, direction sense test, assertion and reasoning. इसके बाद दिया गया है क्लॉक कैलेंडर टेस्ट। तो क्लॉक कैलेंडर अभी मैम ने नहीं करवाया, तो ये क्लॉक कैलेंडर करा दिया जाएगा, या तो मैम करा देंगे या न्यूमेरिकल एबिलिटी वाले अंकुर सर हैं उनको बोल दूंगा वो करा देंगे, नहीं कोई कराएगा तो फिर मैं करा दूंगा। General aptitude oblique numerical ability fifteen marks. इसमें देखिए क्या दिया है, mental visualisation, spatial orientation oblique awareness. अब आप कहेंगे ये क्या है, ये तो हमारे समझ ही में नहीं आ रहा, ये है क्या।
अब ये न्यूमेरिकल एबिलिटी में जो आपको अंकुर सर पढ़ा रहे हैं, ये जो मेंटल विजुअलाइजेशन, स्पेशल ओरिएंटेशन, इसमें सारा कुछ वही सब आता है आपका। एवरेज हो गया, परसेंटेज हो गया, रेशियो हो गया, प्रोपोर्शन हो गया, सब कुछ इसी में इंक्लूड है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि ये क्या आ गया, ये तो हम तो पहली बार नाम सुन रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके साथ साथ अगला जो हमारा आता है जनरल नॉलेज ऑब्लिक अवेयरनेस, दस नंबर का है जनरल नॉलेज। अब यहाँ पर देखिए कुछ नहीं लिखा, बस लिख दिया जनरल नॉलेज ऑब्लिक अवेयरनेस दस मार्क्स। कहाँ से आएगा, क्या आएगा वो आप जानो, आप समझो कहाँ से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कुछ नहीं दिया, बस लिख दिया जनरल नॉलेज दस नंबर। अब इतना सिलेबस वास्ट है कि आपको समझ ही में नहीं आएगा आप क्या पढ़ें। आप कितना भी पढ़ लो, हिस्ट्री पढ़ लो, पॉलिटी पढ़ लो, ज्योग्राफी पढ़ लो, कहाँ से पूछ लेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसके बारे में अभी हम आगे दस पंद्रह दिन में इसका वीडियो हम रिलीज़ करेंगे, जनरल नॉलेज के लिए आपको कैसे प्रिपेयर करना है। जब स्टडी मटेरियल वगैरह देंगे जीके का तब हम आपको बताएंगे। Part B weightage fifty percent, sixty question of total sixty marks from basics of physics. ठीक है, बेसिक्स ऑफ फिजिक्स यहाँ पर लिखा गया है। अब उसमें देखिए टॉपिक कौन कौन से दिए हैं, electrostatics, current electricity, moving charges and magnetism, electromagnetic waves and their propagation, optics, electronic devices, laws of motion, scalars and vectors, statics and dynamics etcetera. अब आप जरा ध्यान से देखिए तो यहाँ पर मॉडर्न फिजिक्स आपका गायब है चैप्टर, मॉडर्न फिजिक्स यहाँ पर है ही नहीं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आ गया, करंट इलेक्ट्रिसिटी आ गया, मूविंग चार्जेस आ गया, मैग्नेटिज्म आ गया, ऑप्टिक्स भी आ गया, इसमें इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस भी आ गया, लॉज ऑफ मोशन हो गया, स्केलर्स वेक्टर्स हो गया। यहाँ पर आपका मॉडर्न फिजिक्स नहीं है, तो अगर आप चाहें तो आप उसको छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आपने छोड़ा और इस एग्जाम का कुछ भी भरोसा नहीं होता, ये कहाँ से क्या पूछ लें, टॉपिक यहाँ डिफाइन करते हैं लेकिन क्वेश्चन मार्क लास्ट में लिख देते हैं एटसेट्रा, एटसेट्रा में पूरी फिजिक्स इंक्लूड हो जाती है इनकी। तो ये आपको डिसाइड करना है पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। मैं सजेस्ट करूँगा आपको पढ़ना पड़ेगा, बाकी आपकी मर्जी है, आपकी चॉइस है, आप पढ़िए तो अच्छी बात है, नहीं पढ़िए तो और अच्छी बात है। आगे आ जाता है मैथमेटिक्स। अब देखिए यहाँ पर सिर्फ तीन टॉपिक दिए हैं, उसके बाद आगे लिख दिया एटसेट्रा। तो क्या आपको लगता है क्या इसी तीन टॉपिक से आएगा? Permutation, combination, probability, three dimensional geometry etcetera, बस हो गया मैथमेटिक्स। नहीं, जो आपको पढ़ाया जा रहा है पूरा गेट का इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, आप पूरा वही पढ़िए, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ लिखा है concepts in mathematics in concept and application. तो ये आपका जो इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है पूरा का पूरा वही सिलेबस है जो सर ने पढ़ाया है, नरोत्तम सर ने, वो पूरा का पूरा सिलेबस है, वही सब पढ़ाया जाएगा। अभी मुझे लगता है शायद उन्होंने परमुटेशन कॉम्बिनेशन शायद नहीं पढ़ाया होगा, तो बोल दूंगा तो वो हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। बाकी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है, सिर्फ परमुटेशन बचा है। फिजिक्स के लिए कोशिश करेंगे कि सिर्फ इन्हीं टॉपिक्स को पढ़ाया जाए, आपको इन्हीं टॉपिक्स को कवर किया जाएगा फिजिक्स में। चलिए आगे आ जाइए, बात कर लेते हैं अब हम airport operations. इसमें कुछ भी चेंज नहीं है, एज इट इज़ वैसा का वैसा ही सिलेबस है। ये आप देख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट पार्ट जो पार्ट है आपका हमारा, ये पूरा का पूरा हम पहले ही ऑलरेडी बता चुके हैं, पूरा पूरा एज इट इज़ सिलेबस है। इसके बाद यहाँ पर देखिए questions of physics class twelfth level, maths class twelfth level, forty percent forty percent, साफ साफ डिफाइन कर दिया गया है। Class twelfth, class twelfth general principles of business management twenty percent. तो क्लास इलेवंथ आपको पढ़ना ही नहीं है यहाँ पर, क्योंकि इन्होंने ब्रैकेट में मेंशन कर दिया है क्लास ट्वेल्थ लेवल। अब ट्वेल्थ लेवल, अब देखिए क्या होता है, यहीं पर किसी किसी बुक में कुछ कुछ टॉपिक्स क्लास इलेवेंथ में दिए हैं, कहीं कहीं क्लास ट्वेल्थ में दिए हैं, वहाँ पर क्या हो जाएगा, कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बोलूँगा एन सी ई आर टी का क्लास ट्वेल्थ आप फॉलो कर लीजिए, उतना आपके लिए सफिशियंट है फिजिक्स और मैथमेटिक्स में। जो ATC का फिजिक्स है उसका लेवल थोड़ा हाई है, वहाँ पर आप देख रहे हैं। अब जैसे जो अभी अब तक हमारे सर ने पढ़ाया, जो आपको फिजिक्स पढ़ाया है, वो फिजिक्स आपका यहाँ पर काम आएगा। बाकी जो ATC के कॉमन सब टॉपिक्स दिए गए हैं वो तो वो पढ़ा ही रहे हैं, वो पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। उसके, उसके साथ साथ जो फिजिक्स का हमारा क्लास ट्वेल्थ का जो पार्ट है वो आपको पढ़ना पड़ेगा। क्लास ट्वेल्थ में आपका ये सब आ जाता है, आपका ऑप्टिक्स भी उसी में आता है, आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म भी उसी में आता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी आता है, ये सब उसी में आ जाता है, तो वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये है हमारा airport operations का, और ये जो एविएशन इंडस्ट्री का पूरा दिया गया है ये एज it is पूरा का पूरा पिछले साल वाला है, कुछ भी चेंज नहीं किया गया है। तो ये आपको कुछ एज सच पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑलरेडी हमारा कंप्लीट हो चुका है लक्ष्य बैच में। अगर आपको लगता है कि आपको अलग से कहीं पढ़ना है तो आप गूगल करिए, ये सारी चीज़ें टॉपिक आपको गूगल पे सब कुछ मिल जाएगा। और किसी को अगर कुछ भी पूछना है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक बार फिर हम आपको बता दें, कुछ भी चेंज नहीं है सिलेबस में, कुछ भी चेंज नहीं है, वैसा का वैसा ही है। फिजिक्स में बस कुछ टॉपिक डिफाइन कर दिए हैं, तो आप घबराइए मत, परेशान मत होइए कि ये हो गया है, यहाँ पर ये हो गया, यहाँ पर ये हो गया है। हमने आपको बोला है कि हम आपको पूरा सिलेबस कराएंगे तो हम आपको करा के देंगे। और अभी ये मान के चलिए कि आज क्या डेट है, बारह, मैं आपको ऑलरेडी पहले बोल चुका हूँ कि एग्जामिनेशन डेट के बारे में कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी इनका रिक्रूटमेंट प्रोसेस बहुत फास्ट है। अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न या किसी भी वजह से बाई चांस अगर इन्हें लगा तो आगे फर्दर एक्सटेंड करेंगे, अदरवाइज़ ये एक्सटेंड नहीं करेंगे। और कभी भी एग्जामिनेशन डेट अनाउंस हो सकती है। एग्जामिनेशन डेट्स देखिए, मार्च, अप्रैल, अभी फरवरी में पूरे पूरे पंद्रह दिन बचे हैं, हो सकता है इसी बीच में अनाउंस कर दें। और जब अनाउंस करते हैं उसके बाद मैक्सिमम फिफ्टीन से थर्टी डेज़ के बीच में पेपर करा देते हैं। तो अब ये क्या है उनका क्राइटेरिया, एग्जामिनेशन सेंटर क्या अलॉट करते हैं, क्या होता है क्या नहीं, इसके बारे में किसी को नहीं मालूम होता है, मुझे भी नहीं मालूम है। बस आपसे ये बोलूँगा आप अपनी तैयारी करते रहिए, क्योंकि अब सिलेबस आ चुका है, अब कुछ भी कभी भी डेट आ सकती है बस। बाकी आपके ऊपर है आप कितनी मेहनत करते हैं। मैं आपसे यही बोलूँगा, मेहनत करिए, मेहनत करिए, मेहनत करिए, इस अपॉर्चुनिटी को आपको मिस नहीं करना है। बाकी अब आज से जो भी लक्ष्य बैच के हमारे स्टूडेंट्स हैं, अपने सारे फैकल्टीज़ को, सारे टीचर्स को, जो भी हमारी टीम है उनको सबसे मिल के हम बात करेंगे। और अब पूरे प्रॉपर तरीके से, अच्छे ढंग से, देखिए जो हो चुका है वो नहीं होगा। अब जैसे इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स पढ़ाया जा चुका है, पूरा कंप्लीट हो गया, तो वो थोड़ी दोबारा पढ़ाया जाएगा। फिजिक्स को लेकर जो प्रॉब्लम है, इसके लिए हम यही बोलेंगे सर को कि जो टॉपिक यहाँ पर सामने आपके लिखे हुए हैं यही टॉपिक्स आप पढ़ाइए बस, इसके अलावा आपको नहीं पढ़ाना है। तो चलिए आ, सारे टीचर से मैं बात कर लूँगा, सब जो भी हमारी टीम है सबसे बात कर लेंगे, मिल के एक अच्छे से अच्छे ढंग से तैयारी करेंगे और कोशिश करेंगे इस एग्ज़ाम को क्रैक करेंगे। So thank you very much and thank you for watching.